हेलो दोस्तों, मैं यशवंत स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel NEEV coaching institute पर। तो आज के हम इस वीडियो में PRACTICE SET 5 कर रहे हैं। इससे पहले हमने जो है PRACTICE SET 4 कंप्लीट किया हुआ था, जिसमें टेन क्वेश्चन हमने science के कंप्लीट किए हुए थे, ठीक है। और ये जो रहेंगे महत्वपूर्ण रूप से आपके ग्रुप डी railway NTPC railway में आने वाले science सेक्शन से जो भी क्वेश्चन आएंगे उसके लिए ये आपका काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। और आप जहाँ पर भी science पूछा जाता है, ठीक है, तो वो क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं उसमें, है ना। लेकिन बेसिकली ये जो रहेगा आरआरबी NTPC और ग्रुप डी के लिए ये मैनली रहेगा, ठीक है। तो आज हम जो स्टार्ट करेंगे PRACTICE SET 5, ओके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा, बच्चे के दूध पीते समय स्तनों में दूध का निष्कासन किसकी मदद से होता है? तो ये होता है ऑक्सीटोसिन, ठीक है, ये होता है ऑक्सीटोसिन, ठीक है। निषेचन सेकंड फोर्टी टू जो है क्वेश्चन, निषेचन सामान्यतः कहाँ होता है? कहाँ होता है? फैलोपियन ट्यूब, ठीक है, कहाँ पर होगा? फैलोपियन ट्यूब में, ओके। आ, किस पादप का पुष्प सबसे बड़ा होता है? ये होगा रेफ्लेसिया, ठीक है, ये होगा रेफ्लेसिया, है ना। तो ये होता है किस पादप का पुष्प सबसे बड़ा होता है, वो होता है रेफ्लेसिया, ठीक है। और रेफ्लेसिया, ओके। और सबसे छोटा पुष्प यदि पूछा जाए तो वुल्फिया आप बोलेंगे, ठीक है। सबसे छोटा पुष्प पूछा जाए तो वुल्फिया। सबसे कठोर लकड़ी पूछी जाए तो हार्डविकिया वाइनेटा, ठीक है। ये नोट करते चलिएगा, जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन रहती है वो नोट करते आप चल सकते हैं, है ना। सबसे कठोर लकड़ी जो होती है हार्डविकिया वाइनेटा, ठीक है। और इसमें होता है जैसे सबसे हल्की लकड़ी पूछा जाए तो ओक्रोमा, ठीक है, ओक्रोमा, इतना याद रखें ओक्रोमा, जैसे अगर आता भी है तो आप जो है वहाँ कर सकें, है ना, ओक्रोमा। और जो भी और क्या होता है, जैसे सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष यूकेलिप्टस, ठीक है, सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष होता है यूकेलिप्टस, ठीक है। और उसके बाद फिर सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा होता है लैमना, ठीक है, क्या होगा?
लैमना। लैमना क्या होता है? ये सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा होता है। क्या? लैमना। ओके, और इसमें सबसे छोटा बीज किसका होता है? आर्किड। सबसे छोटा बीज कौन सा होता है? आर्किड। ठीक है, ये कुछ जो है इनको आपको याद ही करने पड़ेंगे। ठीक है, आर्किड होता है। और सबसे बड़ा बीज लोडोसिया। ठीक है, लोडोसिया। ठीक, और क्या होता है इसमें? सबसे बड़ा बीजांड होता है साइकस, है ना। हाँ, इसी तरह से और भी कुछ क्वेश्चन रहते हैं, जैसे सबसे छोटा गुणसूत्र शैवाल, है ना। सबसे बड़ा फल भी होता है लोडोसिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। असत्य फल मुख्य रूप से कौन-कौन से हैं? जैसे नारियल और कटहल। असत्य फल मुख्य रूप से कौन-कौन से हैं? नारियल और कटहल। ओके, ठीक है। अब इसमें कुछ, कुछ क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाता है कि फलों को खाने वाला भाग कौन-कौन सा, जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा कि नाशपाती या फिर कटहल, कटहल जो अभी इसमें जो दिया हुआ है कटहल, कटहल का कौन सा भाग हम खाते हैं? तो सहपत्र, है ना, परिदल या बीज तथा बीज, परिदल तथा बीज, तो ये होता है आपका कटहल का खाने वाला भाग। ठीक, अब जैसे सेब, तो सेब में हम कौन सा भाग खाते हैं? वो खाते हैं गुद्देदार पुष्पासन। ठीक है, अंगूर में, अंगूर में हम खाते हैं फल भीति। ठीक है, अनार में रसीले बीज जो रहते हैं ना वो। ठीक है, अब काजू पूछा जाए तो काजू में बीज पत्र और पुष्पासन, बैगन फल भीति, लीची होता है, लीची एरिल होता है। ठीक है, इमली में, इमली में मध्य भीति का हम जो भी भाग खाते हैं वो मध्य भीति कहलाता है। ठीक है, मतलब जो भी आप फल हैं उनको खाने वाला भाग आपसे मैक्सिमम पूछा जाता है। ठीक है, जैसे पपीता पूछ लिया, पपीता में क्या होता है? मध्य फल भीति खाने वाला भाग होता है, है ना। धनिया पुष्पासन एवं बीज। ठीक है, ठीक है, तो कुछ इस तरह से रहते हैं जिसमें आपसे पूछा जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम जो देखते हैं कि किसी वृक्ष की आयु कैसे पता चलती है, किसी वृक्ष की आयु कैसे पता चलती है? तो इसकी आयु ज्ञात करने के लिए वलयों को गिनकर, जो वृक्ष में उसकी वलय होती हैं उनको गिनकर उसकी आयु का पता लगा सकते हैं। ठीक है, उसका आयु का पता लगाया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जल संवर्धन। जल संवर्धन, संवर्धन हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो बिना मिट्टी के पादप उगाना, मतलब बिना मिट्टी के पौधों को उगाना कहलाता है जल संवर्धन। ठीक है, क्या कहलाता है? जल संवर्धन।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, आ, किस वैज्ञानिक को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? ग्रेगर मेंडल। ये आप काफ़ी पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं तो ऑलरेडी आपको ये नाम पता होगा। ठीक है, किस वैज्ञानिक का अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? Gregor Mendel. ठीक है, तो इसमें होगा Gregor Mendel. Okay, next question है, आ, किसी बच्चे का लिंग निर्धारण किससे होता है? पिता के गुणसूत्रों से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें, मनुष्यों में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46। मनुष्यों में गुणसूत्रों की संख्या होगी 46। और इससे पहले ए, एक और इस इससे पहले वाले क्वेश्चन में आ, और इसमें आपका आ, इसमें आपका जो है कि अनुवांशिकी लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी संचरण को जो विधि होती है उसको बोला जाता है अनुवांशिकी। ठीक है, अनुवांशिकी क्या कहा जाता है? जेनेटिक किसे कहा जाता है? जो अनुवांशिक लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी जो संचरण होता है उस विधि को कहा जाता है अनुवांशिकी। ठीक है, और ग्रेगर मेंडल जैसा कि इसमें मैंने बता दिया है अनुवांशिकी का पिता होते हैं। ठीक है, सर्वप्रथम जेनेटिक शब्द का उपयोग किया गया था डब्ल्यू वॉटसन ने 1905 में किया था। ठीक, और सर्वप्रथम मेंडल ने मटर के पौधों का चुनाव किया था, उस अनुवांशिकी का जो प्रयोग कर रहे थे, ठीक है, उसके लिए मटर के पौधों का उपयोग किया गया था। ठीक है, और एक रोग होता है अनुवांशिकी रोग जो कि पुरुषों में पाया जाता है, हीमोफीलिया। ठीक है, जिसमें खून का थक्का नहीं बनता है, वो होता है अनुवांशिकी कारण हीमोफीलिया, जो कि पुरुषों में पाया जाता है। और अनुवांशिक रोग जैसे वर्ण वर्णांधता होता है, कलर ब्लाइंडनेस होता है, जो कि 1911 में विल्सन ने खोजा था, इसे डाल्टन रोग भी कहा जाता है। ठीक है, और वर्णांधता में जो होता है कि रोगी को लाल हरा रंग नहीं दिखाई दे, मतलब पहचान नहीं पाते हैं, लाल और हरा रंग को जो है पहचानने में असमर्थता होती है। ठीक है, ठीक है, और चलें फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन क्या है? मनुष्यों में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46। ओके, और इसमें गुणसूत्र को सर्वप्रथम जो दिया था हॉफमिस्टर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आ, किसी सदिश का परिमाण कभी भी नहीं हो सकता। क्या किसी सदिश राशि का परिमाण नहीं हो सकता? ऋणात्मक। ठीक है, किसी भी सदिश राशि सदिश का परिमाण कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.